तो गाइस अभी हमारे पास एक वीव का फोन आया हुआ है और इसके अंदर अभी लग गया है पासवर्ड लोग पैटन लोग इसका भी कॉस्टमर भूल चुके हैं तो पैटन इसका उनलोग करेंगे तो कैसे उनलोग करना इस वीडियो में आपको बताएंगे सबसे पहले मैं हमें नहीं पता इसका पैटन क्या है तो इसको उनलोग करेंगे और उनलोग करके आपको दिखाएंगे कैसे इसको उनलोग करना सब सब पहले में इसकी मॉडल की बात करूंती यह वीव का वाई 71 मॉडल है और इसका मॉडल अगर आपको चेक करना है और फोन लॉक है तो यह यहां पर आपको एक नोटिफिकेशन का टाइप पर दिखेगा इस पर क्लिक कर देना है तो यहां पर आपको मोडल दिख जाए यह देखिए यहां पुरा डीटल दिया है वीवो 17-24 इसको आप सर्च करोगे तो आपको पता चलेगा कि यह वाई 71 मोडल है और वाई 71 है तो इस सिस्टम वीवो का दे दिया है कि उसको आप उनलोग कर सकते हो बट अभी फिलहाल हम आपको उनलोग करके इस से दिखाएंगे वीडियल फंक्शन वर्क करता है कि नहीं करता है आपको पता होगा कि आपको क्या करना है वैल्यूम आप दाउन और पावर की कि यहाँ फाइस की वहाइस गूट मूड आ गया तो चली अब देखते हैं कि नौर्मल ही के वहल गनेक करना आ है यहां लेंग आप आंपर अंपॉर्टेट फ्रम्य रहा आँ अभी थैस अपॉर्टेट नहीं अभी लॉकर पया को यहां पर अप देखिन अगर吗 यहां पर चुरुत बहुत नहीं पड़ता हैं में और ना आपको खूलाई, और अपां को खुलने पड़का पड़ते हैं यहां पीशान पाई, जिस फोन पड़ते हैं तो आप फिर आपको खोलने पड़ते हैं तो आपको नीचे में दो इडियल पॉइंट आपको मिल जागा यहां पे ध्यान से रिखिए इसको मैं नेसाफ कि बैटरी के बाजूस को आपको दो पॉइंट दिख रहा हो यह इसको शाट करके आम इसको उनलॉक करना है तो इसको मैं बैटरी कनेक्टर एक बड़ा निकाल के लिए 6.8 वर्जन बाकि अभी नए वाले वर्जन जो आ हैं कई बार एरोर अगर आते रहता है तो इसलिए में इतने भी पुराने फोन है उनके लिए यही वर्जन यूज करता हूं और मेरे कंप्यूटर में इस्टॉल यही रहता है जब कोई नया फोन आता है और पुराने वाले वर्जन में सपोर्ट नहीं रहता है तब जाके में नए वाले प्रूंग करते हूं हम इसको यूज करते हैं में जाना आपको देशने कर लेना और या है डिंटी इम? तो यह मेरा है मेरा कली यहां पर है वो कर दो डर्पया मिन्हार है को अब आपको आपको अप्ल प्लुक्ति ह् हाल अब अब के वल यह लगा को दोना यह अब llef थोड और काभर ईख आफ लगा देना है कि यहां पर सेंडिंग एरोर देखके लिए क्या आपको आ रहा होगा तो यह हमारा केबल हील जाने की वशाया है तो हम इसको वापस से फिर से बैटिक कनेक्टर निकालेंगे और वापस से लगा के और फिर से इस चीज को डुबारा ट्राई करेंगे तो आप देख सकते हैं फाइनली हमारा मेहनत जो है वो काम आ गया अभी एफोन प्रॉफर एकदम कनेक्ट हो चुका है इसमें डस्ट बहुत ज्यादा हो गया था इसके बार से एफोन कनेक्ट नहीं हो रहा था तो अभी हमने इसको कनेक्ट कर दिया है और अभी देखिए हमार अब हम प्रोसेस हो जुआ है और फॉन आटमेटिक आपका चालू हो जाए वह चालू करने की ज़रूत नहीं पड़ती है बटी यह फोन नहीं हुआ इसे चली हम चालू कर लेते हैं तो यहां पर फॉलकम में आप्टमेटिक फॉन चालू हो जाता है बट अब यह नहीं झाल झाल यहाँ पर देख सकते हैं यह फोन आपि नर्मली फोल चुका है और अभी सेट अप कर लेना है जब नया फोन आप लेते हैं तो जिस प्रकार का सेट आप करते है उस प्रकार का सेट आप लेना है जब भी आप पुराने वाले जो फोन है उसमें कई कई ऐसे फोन है जो जल्दी हो जाते हैं कई फोन ऐसे हैं जो बहुत जादा टाइम लेते हैं खुलने में जब भी आप उनलोकिंग और उसको फॉर्मेट करते हो तो यहां पर बस आपको इसकीप नेक्स करके आगे बढ़ते देख सकता हमें पुरा सेटिंग कर दिया और यहां फोन यह जो है नौर्मली चालू हो चुका है तो इसका हमने अभी एफारभी पासवर्ट सब कुछ बाइपास कर लिया है तो बस फिलाल इस वीडियो में इतना ही वीडियो का असा लगा हमें जरूर बताईए अच्छा ल कर दो कर दो